दोस्तों अगर आप भी इस श्रम कार्ड के धारक हैं तो आपके पास भी कुछ इस प्रकार का मैसेज आया होगा और अगर अभी तक नहीं आया तो आपका भी आ जाएगा। तो दोस्तों इस मैसेज में क्या लिखा हुआ है, तो इस मैसेज में यही लिखा हुआ है कि अपने ई श्रम कार्ड में वर्तमान एड्रेस आपका जो भी है उसको आप अपडेट कर लें। अपडेट करने के लिए आप सीएससी सेवा केंद्र से आप अपडेट करवा सकते हैं या फिर ई श्रम कार्ड के ऑफिशियल वेबसाइट से ही आप अपडेट कर सकते हैं। आप दोस्तों इसमें किन लोगों को यहाँ पर अपना वर्तमान एड्रेस को अपडेट करना है और कौन सा हमें एड्रेस अपडेट करना है ये भी हम आपको बताने दोस्तों जब आप अपना ई श्रम कार्ड Online बनाए होंगे तो उसमें आपका दो एड्रेस फिल करने के लिए आता है।
वाले हैं।
एक आ जाता है आपका प्रेजेंट एड्रेस और दूसरा आ जाता है आपका परमानेंट एड्रेस। तो दोस्तों इसमें आपको कौन सा एड्रेस अपडेट करना है और किन लोगों को करना है, अगर आप दोस्तों इस एड्रेस को अपडेट नहीं करते हैं तो अभी जो पहले जो सरकार की तरफ से लाभ दिए गए हैं, जितने भी पैसे दिया गया है, उसी तरीके से आने वाले टाइम में जब जब भी सरकार की तरफ से लाभ दिए जाएंगे तो हो सकता है कि आपका पैसा रुक सकता है, क्योंकि पिछला बार जब सरकार की तरफ से जो भी लाभ दिया गया था उसमें काफ़ी भाइयों का पैसा नहीं आया था और किन कारण से नहीं आया था तो उसमें क्या हुआ था कि काफ़ी सारे भाइयों ने अपना बैंक अकाउंट लिंक नहीं किए थे। अगर किसी ने बैंक अकाउंट लिंक किया था लेकिन अपना नहीं किसी दूसरे व्यक्ति का डाल दिया था और कोई लिंक किया था लेकिन उसका फिर ऑटोमेटिक कट गया था यानी हट गया था, जिसके वजह से काफ़ी सारे भाइयों का पैसा रुक गया था और नहीं आया था। अगर आप इसको अपडेट नहीं करते हैं तो आने वाले समय में अगर आपका पैसा मिलेगा सरकार की तरफ से वो भी आपका रोक सकता है। इसलिए आपको एड्रेस को अपडेट करना अनिवार्य है, क्यों क्योंकि सभी ई श्रम कार्ड धारकों के पास इस प्रकार का मैसेज आया है और ये मैसेज आपको छोटा नहीं समझना, आपको काफ़ी सीरियसली लेना है। तो इसमें मैं आपको बताने वाला हूँ कि कौन सा एड्रेस अपडेट करना है और किन लोगों को ये एड्रेस अपडेट करना है। तो चलिए शुरू करने से पहले हमेशा की तरह आप लोग से छोटी सी रिक्वेस्ट रहता है कि जो अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक लाइक कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना।
शुरू करते हैं।
काफ़ी काफ़ी सारे भाइयों ने हमारे इस वीडियो को देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं, तो यार जो लोग सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को ऑल कर लेना है। तो चलिए शुरू करते हैं।
दोस्तों देख सकते हैं हमारे पास ई श्रम कार्ड की तरफ से कुछ इस प्रकार का मैसेज आया हुआ है और इसमें यही लिखा है कि ई श्रम पर अपना वर्तमान पता अपडेट करें, सीएससी या फिर ई श्रम कार्ड के ऑफिशियल वेबसाइट से अपना अपडेट कर सकते हैं। दोस्तों वर्तमान एड्रेस कैसे अपडेट करना है तो चलिए ई श्रम कार्ड के ऑफिशियल वेबसाइट से हम आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों अपना वर्तमान एड्रेस को अपडेट करने के लिए ई श्रम कार्ड के ऑफिशियल वेबसाइट में आ जाना है। इस वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जैसे आप वेबसाइट पर आएंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। आप दोस्तों यहाँ पर आपको अपना वर्तमान एड्रेस अपडेट करने के लिए यहाँ पर आपको थ्री लाइन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है ऑलरेडी रजिस्टर, इसमें आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों इसमें दो ऑप्शन ओपन हो जाएगा। तो सिंपली से आपको अपडेट प्रोफाइल के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपके आधार कार्ड में जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर है उस नंबर को आपको फिल कर देना है और उसके बाद कैप्चा कोड दिया हुआ है उसी तरीके से आपको फिल करना है और उसके बाद सेंड ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है।
उसके बाद दोस्तों आपके मोबाइल नंबर में एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पर आपको फिल करना है और उसके बाद सबमिट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर अपना आधार नंबर फिल करना है और उसके बाद आपको यहाँ पर ओटीपी वाले ऑप्शन में सेलेक्ट कर लेना है और जिस तरीके से कैप्चा कोड दिया हुआ है उसी तरीके से यहाँ पर आपको फिल करना है और उसके बाद सबमिट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपके आधार कार्ड में जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर है उसमें एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पर आपको फिल करना है और उसके बाद वैलिडेट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों फिर आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपका सारा डिटेल शो हो जाएगा, आपको डायरेक्ट नीचे आना है और यहाँ पर टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है और उसके बाद अपडेट ई के वाई सी इन्फॉर्मेशन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों फिर आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अपना वर्तमान एड्रेस को कैसे अपडेट करना है, तो दोस्तों उसके लिए यहाँ पर आपको अपडेट प्रोफाइल के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद दोस्तों फिर आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। दोस्तों अपने श्रम कार्ड में कुछ भी अपडेट करेक्शन करना चाहते हैं तो उसका वीडियो हमने ऑलरेडी बनाया हुआ है, तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप देखकर बड़े आसानी से अपडेट कर सकते हैं। दोस्तों यहां पर हमें कहा गया कि वर्तमान एड्रेस को अपडेट करना है, तो आपको सिंपली से एड्रेस के ऑप्शन पर क्लिक करना है और उसके बाद आपको येस के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों फिर आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर किन लोगों को अपना एड्रेस अपडेट करवाना है और कौन सा प्रेजेंट एड्रेस को अपडेट करना है और कौन सा एड्रेस हमें अपडेट नहीं करना है, किन लोगों को दोनों एड्रेस अपडेट करवाना ज़रूरी है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको जो मैं अभी बताने वाला हूँ उसको आप ध्यान से सुनिएगा, आपको समझ में आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपका जो रेजिडेंशियल डिटेल्स है वो आपका सबसे पहले यहाँ पर शो हो जाता है। उसके बाद आप नीचे जैसे ही स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पर आपका करंट एड्रेस शो हो जाता है, जो आपने शुरुआत में आपने फिल किया था वो आपका एड्रेस यहाँ पर शो हो जाता है। उसके बाद दोस्तों नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपका परमानेंट एड्रेस भी डिटेल शो हो जाता है, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आपका दो टाइप का एड्रेस फिल रहता है, आपका करंट एड्रेस और आपका रहता है परमानेंट एड्रेस। आप दोस्तों यहाँ पर हमें कौन सा एड्रेस यहाँ पर अपडेट करने की आवश्यकता है, तो दोस्तों यहाँ पर आपको अपना करंट एड्रेस अपडेट करना है। अब दोस्तों इसमें आप सोचेंगे कि हम यहाँ पर कौन सा करंट एड्रेस यहाँ पर अपडेट करना है। तो दोस्तों एग्जाम्पल के लिए आप मान लीजिए कि आपका घर झारखंड है और अगर आप झारखंड आपका घर है तो आप अगर मान लीजिए कि अभी करंट में प्रेजेंट में आप मुंबई में जाकर काम कर रहे हैं, अभी काम करते हैं, तो यहाँ पर आपको कौन सा एड्रेस फिल करना है। तो अभी करंट में आप जिस जगह पर काम कर रहे हैं, जैसे कि आप मुंबई में काम कर रहे हैं, तो उस जगह का यहाँ पर आपको करंट एड्रेस में पूरा फिल कर देना है। तो दोस्तों आपको यहाँ पर करंट एड्रेस फिल करना है, जिस जगह पर अभी है उसका यहाँ पर एड्रेस फिल कर देना है। उसके बाद दोस्तों फिल करने के बाद आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पर लिखा है कि स्टेइंग एट करंट लोकेशन, अभी जो करंट में आप जहाँ पर रह के काम कर रहे हैं उस जगह पर आप कितनों सालों से रह रहे हैं उसको यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको अपना ईयर सेलेक्ट करना है, कितने साल से उस जगह पर आप काम कर रहे हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपका मिल जाता है परमानेंट एड्रेस। अब दोस्तों इसमें आपको कौन सा एड्रेस यहाँ पर अपडेट करना है, तो दोस्तों आपका जहाँ पर घर है, आपका जहाँ पर पैदा हुए हैं उस जगह का यहाँ पर एड्रेस फिल करना है, यानी कि आपके आधार कार्ड में जो एड्रेस है उसी एड्रेस को यहाँ पर आपको परमानेंट एड्रेस में फिल कर देना है। आप दोस्तों इसमें सोचेंगे कि यहाँ पर हमारा सब कुछ सही है तो आपको अपडेट करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन किसी का क्या होगा कि परमानेंट एड्रेस कुछ अलग होगा, क्योंकि अगर आप अपना ई श्रम कार्ड बनाने के बाद अगर अपने आधार कार्ड में एड्रेस अपडेट कराए होंगे तो यहाँ पर आपका परमानेंट एड्रेस अलग रहेगा, जो आपका पूरा आधार कार्ड में पुराना एड्रेस है वो आपका यहाँ पर एड्रेस शो हो जाता है। इसलिए दोस्तों यहाँ पर आपके आधार कार्ड में जो भी अगर करेक्शन कराएं तो उसका नया एड्रेस यहाँ पर आपको फिल कर देना है परमानेंट एड्रेस में। अगर आपका यहाँ पर मैच हो जाता है तो आपको कुछ भी फिल करने की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको सिर्फ अपना करंट एड्रेस ही फिल करना है, जो कि हमने आपको बता दिया है। और दोस्तों यहाँ पर हमने आपको बताने के लिए भूल गया कि यहाँ पर अर्बन और रूरल भी मिल जाता है करंट एड्रेस में। दोस्तों अगर आप शहरी क्षेत्र में काम करते हैं तो आप अर्बन सेलेक्ट करेंगे, अगर आप कोई बस्ती में जाकर काम कर रहे हैं दूसरे जगह पर तो आपको रूरल पर सेलेक्ट कर देना है और उस जगह का पूरा एड्रेस फिल कर देना है। तो दोस्तों इस तरीके से आपको दोनों एड्रेस को अपडेट कर लेना है और उसके बाद आपको नीचे आ जाना है और यहाँ पर आपको मिल जाता है अपडेट का ऑप्शन, इसमें आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे वैसे यहाँ पर आपका अपडेट हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से एड्रेस को अपडेट करने के बाद आपको अगर चाहते हैं कि हम अपना अपडेट किया हुआ ई श्रम कार्ड को डाउनलोड करना चाहते हैं तो सिंपली से आपको डाउनलोड यूएन कार्ड के ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ से आप बड़े आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं।
तो दोस्तों इस तरीके से अपने ई श्रम कार्ड में वर्तमान एड्रेस को अपडेट कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो काफ़ी पसंद आए। अगर पसंद आए तो लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। तो चलिए दोस्तों फिर हम ऐसे ही बहुत ही जल्द नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।